मन कहता है कभी कभार कि थोड़ा सा हेल्दी भी खा लिया करो। और वैसे आप लोग भी कहते हो यही चीज़ें, लेकिन पता है क्या होता है, जब आप बहुत ही अनहेल्दी खा रहे होते हो ना तो फिर हेल्दी चीज़ें पसंद ही नहीं आ रही होती है। तो अगर एकदम से स्विच करेंगे, हम हेल्दी खाना शुरू कर देंगे ना, तो फिर मज़ा ही नहीं आएगा यार। तो एक काम करते हैं, मज़ेदार ना बीट रूट वाला burger बनाते हैं। अब कहोगे burger कैसे हेल्दी है?
ये burger alag hai, Fark hai, Fark hai, Fark hai.
क्योंकि इस burger की जो पैटी है ना वो बनी है beetroot, आलू, थोड़ा सा प्याज, हरी मिर्च, ऑरिगेनो और चिली फ्लेक्स, नमक के साथ। और मैंने हल्का सा यहाँ चावल का आटा भी मिलाया है, अगर नहीं हो तो आप सूजी भी मिला सकते हैं। अच्छी खासी बाइंडिंग आ जाएगी। और इसे सेक लेना है अल्टी पल्टी कर कर। अब देखो यहाँ पे अनहेल्दी चीज़ यही burger है जो कि मैदे का बना है। अगर आप घर पे बनाते हो आटे का तो आप वही बना सकते हो। और बस फिर क्या, कच्ची सब्जियाँ भर दो उसके अंदर। और अगर आपको और हेल्दी चाहिए तो सॉसेस भी मत लगाओ। और ये बनकर तैयार है, खाओ पियो मज़े करो, आपका शौक।